ओ लग्गी, जोहार, मैं नेम्हा सेक्का। सरहुल की आप सभी को बहुत बहुत बधाई। हम लोग सरहुल जरूर मनाते हैं, परंतु हम में से बहुत सारे लोग सरहुल के बारे में ठीक से नहीं जानते हैं। इसलिए आज मैं सरहुल के बारे में विस्तार से चर्चा करने आया हूँ। सरहुल कब से शुरू हुआ, इसके पीछे की कहानी क्या है, किसकी पूजा होती है, कैसे की जाती है, कहाँ की जाती है, पूजा कौन करता है, इससे क्या फायदे हैं, वगैरह वगैरह। इन सारी बातों को मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ, इसलिए पूरा वीडियो देखिए, तभी सब क्लियर हो पाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं सरहुल के बारे में। आदिवासियों का पूरा जीवन शैली और जीविका का मुख्य साधन प्रकृति है। इनका प्रत्येक त्योहार प्रकृति और कृषि से जुड़ा हुआ है। झारखंड मूल के आदिवासियों के त्योहारों में सरहुल, करम, सोहराई, फग्गु, तुसगो और जतरा है। सरहुल आदिवासियों का मुख्य त्योहार है। सरहुल का त्योहार झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, पश्चिमी बंगाल और बिहार के पूर्णिया में बहुत हर्षोल्लास और धूमधाम पूर्वक मनाया जाता है। यह पर्व चैत महीने में चांद उगने के तीसरे दिन से मनाया जाता है। कुँड़ुख़ में सरहुल पर्व को ख़द्दी कहते हैं। सरहुल दो शब्दों से मिलकर बना है। पहला सर, जिसका अर्थ होता है सरई, और दूसरा हुल, जिसका अर्थ होता है क्रांति। इस प्रकार सरहुल का अर्थ सरई फूल का क्रांति होता है, परंतु ख़द्दी का अर्थ कुछ और ही होता है, जिसे हम बाद में आगे बताएंगे। यह त्योहार चैत महीने से शुरू होकर जेठ महीने तक अलग-अलग स्थान पर अलग-अलग दिन में मनाया जाता है। इसे हम दूसरे तरीके से कह सकते हैं, सरई फूल शुरू होने से इसके खत्म होने तक यह त्योहार मनाने की परंपरा रही है। परंतु आजकल अधिकतर गांवों और शहरों में चैत महीना के तीसरे दिन ही एक साथ मनाया जाने लगा है। मुंडा, हो, संथाल और खड़िया आदिवासियों के बीच यह बाहा त्योहार के नाम से जाना जाता है। इस दिन से उराँव आदिवासियों का नया साल भी शुरू हो जाता है।
सरहुल त्योहार के विषय में और अधिक बताने से पूर्व मैं यह बताना चाहता हूं कि उराँव आदिवासियों के बीच इसकी शुरुआत कैसे हुई। लूर डिप्पा स्कूल डोमरी गुमला के पूर्व डायरेक्टर श्री अगुवस बखला की लिखी किताब ओ लग्गी के पेज क्रमांक 2 से 4 के अनुसार उराँव आदिवासी लोग बहुत सुख चैन से धरती पर निवास करते थे। यह देखकर दोख मुदय यानी विपत्ति लाने वाला राक्षस या पिशाच को बहुत ईर्ष्या हुई। वह उराँव लोगों के रहने के स्थान पर जंगल के आकार में बहुत विशालकाय शरीर लेकर पहुंचा। उसका मुंह गुफा की तरह बहुत बड़ा था। उसके मुंह पर एक रास्ता आती थी। रीठा हुआ रास्ता देखकर लोग उसके मुंह में घुसते चले गए और फिर कभी वापस नहीं लौटे। राक्षस लोगों को खा जाता था। उराँव लोगों की जनसंख्या घटती चली गई। लोग परेशान हो गए कि आखिर लोग जा कहाँ रहे हैं। फिर लोगों ने धर्मेस यानी सर्वशक्तिमान ईश्वर से इस संकट से बचाने की गुहार लगाई। धर्मेस घोड़े पर सवार होकर हाथ में तलवार लिए सीधे राक्षस के मुंह पर घुस गए। उसके बाद उसके पेट को फाड़ डाले। लीजिए सुनिए बाखला जी की जुबानी।
धर्मेस हकुड़ मइय्याँ तड़रिन धड़आर केरस। सुपट दोख घी बाइनू हकुड़ संगेम कोरचस अरा अदी घी कूलन तड़री तुले उम्पियस अरा पलकियस। खने दोख मुदई केच्चा केरा।
राक्षस मर गया। उसके शरीर से बदबू आने लगा। इस बदबू से लोगों में बीमारियां फैलने लगी। तब धर्मेस ने उस राक्षस के बदबूदार लाश को जलाने के लिए आग की बरसात की। आग से बचने लोग इधर उधर कूदने और दौड़ने लगे। कई नदी तालाबों में कूद गए, कुछ गुफाओं और कंदराओं में घुस गए, कई पेड़ों पर चढ़ गए, परंतु बहुत कम ही लोग इस भयानक आग से खुद को बचा पाए। उराँव लोगों में केवल दो भाई बहन सिरा सीता नाले का ककड़ो लाता में घुसकर खुद को बचा लिए। बाद में ये दोनों बाहर निकलकर जंगलों में रहने लगे और फल फूल खाकर गुजारा करते थे। उन दोनों के बीच स्नेहिल संबंध इतना बढ़ा कि वे बाद में पति पत्नी की तरह रहने लगे। लोगों ने पुरुष को बेलस और स्त्री को बीड़ी यानी रानी घोषित कर दिया। बीड़ी गर्भवती हुई और उनसे एक बेटा पैदा हुआ। इस खुशी में लोग नाचते, झूमते और खुशियाँ मनाने लगे।
यही ख़द्दी त्योहार की शुरुआत है। जरा सुनिए अगुवस बखला क्या कह रहे हैं।
चैत चंदो ता अरगना चंदो नू मूंद उला बीड़ी तंग्है कूल ता ख़द्दन निब्बिया। बीड़ी कुक्को ख़द्द कुन्दुरताचा। आ उला ओर्मा आलर खुसमारते टुंगरी केरर। आलर गही जिया रिझ तुले निंदिया केरा। नेग निबररका ख़ोख़ा ओर्मर तम्है डेड़ा डंडा नंजका अड्डा किर्रियर अरा खुसमारन तुले ओंडर मोक्खर। खुसमारन तुले मेदत थिरकारा हेलरा। थिरकारना मेदन संभड़आ पोल्ला हेलरर। जियन अदिका रिझाबआ गे ओर्मर जुम्मुरर अरा थौसरना गूटी नलियर तूकियर। बीड़ी गही ख़द्द नेबना उल्ला दिम ख़द्दी परब तुले नौजादी मंजा।
इतवा उराँव कहते हैं कि मनवा यानी मनुष्य को घोर विपत्ति हुई थी, उससे छुटकारा पाने की खुशी में ख़द्दी पर्व की शुरुआत हुई।
टोड़ंग नू किसी न किसी एक के मन गी एक नुर आलगेर, मलगी मोली नुर आलगेर। और नाम आर गही ख़द्दत हिकदत। और रहते रहते बहुत उल्ला बीती काली असन बहुत संकट बनी करी, संकट बनी होले नंग्है आलर नाना किस्म की कत्था सोचा हेलनर, खोबरारा हेलनर, आ बारी आ टोड़ंग नू कोई भी एड़पा मल रहचा, मन कुटी नू, अब मन किया आलगियर।
हिसरी चैनकोपा के बारह पड़हा धर्म गुरु श्री रतिया उराँव कहते हैं, ख़द्दी यानी कि सरहुल की शुरुआत रोहतासगढ़ से शुरू हुई। गम में डूबी युवती इमली पेड़ के नीचे मसरत की, यानी सरहुल मनाने की सोची।
रोहतासन ख़द्दी मंजकन अक्कु जटा इसन याद नन्ते रअनर और शुरुआत नू रोहतास नुम याद नन्नर। एन्देर बअनर का डंडी के रूपे नू बअनर, गंभीरिया पेलो बया ते ताले मोले नो ओ मसेरता
इस प्रकार हम देखते हैं कि सरहुल त्योहार की शुरुआत और इसको मनाने को लेकर कई तरह की किंवदंती मौजूद है। इसकी शुरुआत चाहे जैसी भी हुई हो, परंतु यह त्योहार आदिवासियों की जीवन में एक नई ताजगी, आशा, वरदान और खुशियां लेकर आता है। बसंत के आगमन और इस त्योहार के आगमन के साथ ही नया साल शुरू हो जाता है। धरती माता अपना पुराना वस्त्र उतार कर नया कपड़ा पहन लेती है। उनका शरीर हरा, पीला, लाल, सफेद रंग के फूलों और पत्तों से सुसज्जित हो जाता है। उनके सिर में सजावट ऐसा कि वह सोना रूपा से दुल्हन की तरह सजी दिखाई देती है। जिधर देखो उधर ही पेड़ पौधे हरे भरे पत्तों से आच्छादित हो जाती है। समूचा जंगल और पहाड़ रंग बिरंगे फूलों से खिलखिला उठते हैं। पर्वतों के नीचे नदियों में भी स्वच्छ जल की धारा मंदिम मंदिम आवाज में गुनगुनाती रहती है। पेड़ों पर पक्षियां कलरव करते हैं। जंगलों, मैदानों और घरों में मौजूद जीव जंतु और जानवरों में भी नई ऊर्जा भर जाती है और वे खुशी से उछल कूद करने लगते हैं। ऐसा लगता है मानो मनुष्य के साथ साथ ये सभी चीजें ख़ेख़ेल बेंजा यानी कि धरती माता और सूरज की शादी उत्सव मनाने तैयार बैठी हो। और धरती माता अपने रूप, यौवन और श्रृंगार से सुसज्जित होकर शादी करने ही वाली है। ख़द्दी यानी सरहुल त्योहार में ख़ेख़ेल यानी धरती माता और बीड़ी बेलस यानी सूरज की शादी की जाती है, इसलिए इसे ख़ेख़ेल बेंजा कहते हैं। यह सरहुल पूजा है। आदिवासियों की यह मान्यता है कि जब तक सरहुल पूजा नहीं हो जाती, तब तक नए फल, फूल, अनाज अशुद्ध है, इसलिए खाना वर्जित होता है। जिस प्रकार एक अविवाहित कन्या से जन्मे बच्चों को समाज स्वीकार नहीं करता, वैसे ही जब तक धरती की शादी नहीं हो जाती, तब तक उसके द्वारा उत्पन्न कोई भी चीज़ों को ग्रहण नहीं किया जाता है। अगर कोई व्यक्ति सरहुल पूजा से पहले नए फल फूल या अनाज को खा लेता है या ग्रहण कर लेता है, तो उसे अछूत माना जाता है। इसे ही सोतरा या सोतबोड़ा कहते हैं कुँड़ुख़ भाषा में। इसलिए आदिवासी लोग सरहुल पूजा के बाद से ही धरती माता द्वारा पैदा किए गए फल, फूल, कंद मूल, साग पात और अनाजों को खाना शुरू करते हैं। <clears throat> यही कारण है कि लड़के लड़कियों की शादी भी सरहुल के बाद से ही की जाती है और इसके बाद ही खेतों में खाद, बीज डालते हैं और खेतों में कार्य करते हैं।
इस संबंध में सरना धर्म गुरु श्री बंधन तिग्गा क्या कहते हैं, जरा सुनिए।
सूर्य का प्रकाश और धरती का मिलन से मने इस संसार में जीव जंतु मने फलते फूलते हैं। और इसलिए सूर्य के प्रकाश और मने सूर्य और धरती की शादी जब होती है तभी जीवन हमारा संवरता है, हमारा बढ़ता है, नया जीवन मिलता है। इसलिए प्रकृति जो है एक नए रूप में आता है।
स्वर्गीय धर्मगुरु प्रवीण उराँव ने भी ऐसा ही कुछ कहा था।
ये सरहुल का महत्व आदिवासियों के लिए बहुत बड़ा महत्व है। ये प्रकृति का पूजा है और इसमें हम धरती और सूरज का विवाह कराते हैं और इस विवाह के बाद ही एक नई उत्पत्ति होती है। तो इस सरहुल पूजा के बाद में हम खेती बाड़ी लगाते हैं।
सोतरा या छूत के संबंध में एक गीत बहुत प्रचलित है। कुल्ली अम्बा कला भैया, कुल्ली नैगस सोतरा मंजस, फग्गु पैरी अम्बा कला भैया, कुल्ली नैगस सोतरा मंजस। ख़द्दी या सरहुल में साल वृक्ष यानी सरई पेड़ की पूजा की जाती है, क्योंकि धर्मेस अदृश्य होता है, वो दिखाई नहीं देता है, इसलिए प्रकृति का सर्वश्रेष्ठ कृति पेड़, सरई पेड़ को धर्मेस के प्रतिरूप के रूप में पूजा की जाती है। साल वृक्ष को सर्वश्रेष्ठ इसलिए मानते हैं आदिवासी लोग, क्योंकि यह आदिवासियों के लिए बहुत उपयोगी पेड़ है। इसके फल को नौर कहते हैं और इसे खाया जाता है और तेल भी निकालते हैं। इसके पत्तों का पत्तल, शादी विवाह में आप लोग देखते होंगे, पत्तल और दोना बनाते हैं। इसके पत्ते और लकड़ियां जलावन के काम भी आते हैं। घर बनाने के लिए कंडी, बड़े-बड़े मोटा-मोटा कंडी और बल्लियां काम आते हैं। दरवाजा, खिड़कियां वगैरह बनते हैं। इसके फूलों से महिलाएं सजावट करती हैं और आदिवासियों के हर संस्कार, हर पूजा पाठ में सरई फूल का इस्तेमाल किया जाता है। फग्गु बीतने के साथ ही युवक युवतियां नाचने, गाने और नए फल फूल खाने के लिए बेताब हो उठते हैं। सरहुल में सरई फूल से श्रृंगार करने के लिए युवतियां और महिलाएं बेसब्री से इंतजार करती हैं। लड़के और पुरुष ढोल, मांदर और नगाड़े को ठीक करने लग जाते हैं। सुबह शाम खेतों, मैदानों, जंगलों और पहाड़ों में यह गीत गूंजने लगता है। परता मइय्याँ पाड़दन जोड़ी ख़ेख़ेल किया मेंदेरी का मला। मेना गा मेंजकन जोड़ी आसिम गा मलदस बादन।
सरहुल त्योहार से पहले तैयारियां जोरों पर होती है। महिलाएं अपने साज श्रृंगार पर खासा ध्यान देती है। नए नए कपड़े खरीदे जाते हैं। आजकल पारंपरिक पहनावा पर विशेष ध्यान दिया जा रहा है। सरहुल के त्योहार में बच्चों का सबसे ज़्यादा ध्यान रखा जाता है। उनके खाने पीने, कपड़े, पटाखे और अन्य सामग्रियां उपलब्ध कराई जाती है, जिससे बच्चों को अपार खुशियां मिलती है। गांव ओप्पा कुड़ू लोहरदगा के शिक्षक श्री नागराज उराँव कहते हैं, ख़द्दी का अर्थ है ख़द्दर गही परब, यानी बच्चों का पर्व। वे ऐसा इसलिए कहते हैं कि इस त्योहार में बच्चे सबसे ज़्यादा सामूहिक रूप से नाचते, गाते, खाते, पीते और खुशियां मनाते हैं। सुनिए उनका यह ऑडियो क्लिप।
अक्कुन हूँ एरा पद्दा खेप्पो नू ओना गे, ओना मोख़ा गे रई चाहे मल्ला, ख़द्द ख़र्रर गे किचरी डोड्डो सामान ननोर। ओना मोख़ा गे रई चाहे मल्ला, एकअम तरती बेद्दोर और ख़द्द ख़र्रर गे ओना मोख़ा गे आर जोगाड़ ननोर दिकिम। और भैर उल्ला, भैर माख़ा, जोंख़र, पेल्लर, ख़द्दर नलना, पाड़ना, बेचना, तोकना, अस्सना, बग्गे ती बग्गे आरिम ख़द्दर नन्नर। इदा नन्ना पद्दा नू ख़द्दी रई, होले ई पद्दा ता ख़द्दर नन्ना पद्दा नू चला कालोर। अक्कुन हूँ मनी। आ पद्दा नू ख़द्दी रई, तो फिर आ ख़द्दर नेख़य गुइया पाहियर रअनर, तो आ गुइया आर पाही चला कोर, अक्कुन हूँ कानर। तो अक्कुन हूँ परब त्योहार नू इवंदा पच्चो पचीर जवान सियान ई परबन मा मनाबअनर, अद्दी ती बग्गे ख़द्दर मनाबअनर। अक्कुन हूँ किचरी डोड्डो बआ, ओन्ना मोख़ना बआ, कि जतका बआ, ख़द्दर गे तंग्यो तम्बर नन्नर चिअनर, ख़द्दर गे। आर हूँ नन्नर, पहें ओन्टा एड़पा नू चार पाँच झन ख़द्दर रअनर। और एड़पा नू तो आयो बबर भी रअनर, और आर गे ख़द्दर बग्गे चार पाँच झन रअनर, फिर आर गे ख़द्दर तीन चार झन रअनर, आर गे ख़द्दर दो तीन ठो रअनर, तो बग्गे ती बग्गे ख़द्दर ओन्ना मोख़ना रिझरंग नन्ना आरिम नन्नर, तो आर गही परबन ख़द्दर गही परब ख़द्दी परब बाचर जी।
सरहुल पूजा के पहले दिन भोर से ही पहान, पुजार और उनकी पत्नियां उपवास रखती हैं। पहान, पुजार या पनभरा पूरे गांव में घर घर घूमकर चावल एकत्रित करते हैं। महिलाएं जब चावल देती हैं तो पहान कुछ चावल के दानों को वापस कर देता है, यानी फिर से उन्हीं को दान कर देता है। इस चावल को महिलाएं अपने घरों में छिड़कती है और यह मानती हैं कि अब घर में अनाज या संपत्ति की प्रचुरता होगी। सरहुल के पहले दिन ही दोपहर को पहान और पुजार और उनके साथ कुछ पंचगण सरना स्थल में सफेद चियम माने मुर्गी का बच्चा, सफेद धागा, नया कट्टू, माने खाना पकाने का जो बर्तन होता है, सिंदूर, नया छुरी, कलछुल और सरई फूल लेकर पहुंचते हैं। पनभरा दो घड़े में पानी भरकर सरई फूल को तूसा में छींट देता है। उसके बाद उन, उन दोनों घड़े का पानी को सरना स्थल लेकर आता है। लोग सरना स्थल आते जाते ढोल और डमुआ बजाते हैं। सबसे पहले पहान सराय पेड़ के तना में तीन बार सफेद धागा लपेटता है, उसमें लोटा से पानी उंडेलता है, फिर सिंदूर लगाकर पूजा करता है। उसके बाद एक चियम या चूजा या मुर्गी का बच्चा को चराते हैं। फिर उससे काट देते हैं। उसके बाद दोनों घड़े के पानी को कतार में रख देते हैं। उसके बाद घर सभी लोग लौट जाते हैं। दूसरे दिन सुबह सुबह पंचगण मुर्गी पकड़ने के लिए गांव में घूमते हैं। उधर नहा धोकर पहान के घर के आंगन में नया चटाई बिछा दिया जाता है। चटाई में पहान पूर्व की ओर और पुजार पश्चिम की ओर मुंह करके बैठते हैं। गांव के लोग सूप में चावल लाकर पहान के घर पहुंचाते हैं। चावल के दाने को पहान के हाथों में दिया जाता है। पहान तीन बार दोनों हाथों से ऐसा, जिसको कुड़ुख में पस्ती कहा जाता है, चावल उठाकर अपने दौरी में रखता है। फिर तीन बार दोनों हाथों से चावल उठाकर अपने पीठ की ओर ऐसे फेंकता है। इसी समय बगल में बैठा मुंडस यानी मुंडा छोटा दोना में चावल रखता है और सरई फूल देकर बाकी को लौटा देता है। उधर लड़के सुबह ही खेतों की ओर केकड़ा पकड़ने चले जाते हैं। इन केकड़ों को जिंदा चूल्हे के ऊपर लटका दिया जाता है। चूल्हा के ऊपर जहाँ पर चूल्हा होता है तो गरम सेक उसमें केकड़ा को सेकता है। उधर मुर्गी पकड़ने वाले मुर्गियों को लेकर सरना स्थल पहुंचते हैं। पहान भी चावल का दौरी लेकर आगे आगे चलता है। पूजा और पकाने की सारी सामग्री भी ले जाते हैं। सरना स्थल जाते समय ढोल और डमुआ बजाया जाता है। पहान पूजा करना शुरू करता है। सबसे पहले सरई पेड़ के नीचे धोता है उस क्षेत्र को, उसका जो आ, तना है उसके नीचे जो जगह है उसको धोता है और तीन बार सफेद धागा घुमाकर सराय के पेड़ में लपेट देता है। फिर सिंदूर लगाता है और धुआं धूप भी जलाता है। पहान, महतो और पंचगण चाला पच्चो यानी सरना देवी से अच्छी बारिश अच्छी फसल, गांव, घर, खेत, खलिहान और सभी लोगों के अच्छे स्वास्थ्य और समृद्धि के लिए प्रार्थना करते हैं। पहान मुर्गी को चलाकर काट देता है। इसके बाद तपोवन में कुछ हड़िया भी गिराते हैं। प्रोफेसर पीयूष लकड़ा की किताब कुँड़ुख़ कत्थ पंडी के पेज नंबर बयासी के अनुसार विदेशी लेखक ए ग्रिगनार्ड कहते हैं, नैगस झखरा मूलिन इसुंग अरा सिंदरी टूड़दस, दरा पार मुन्द आबदा मेर मन्नू पोजदस, इदा तो चाला पच्चोन पुना किचरी घूरदस, अरा अदिन बेंजरदस। होखानु तान इसुंग अरा सिंदरीन तंग्है कपड़ेनु, एड़ बड़ीनु, अरा एओखनु, अरा हेब्दा गुट्ठिनु टूड़दस। इस कथन का सार यही है कि पहान Sarai पेड़ में सिंदूर लगाकर और सफेद धागा लपेटकर यानी साड़ी पहनाकर चाला पच्चों से शादी कर लेता है। पूजा के बाद पहान दोनों घड़ा के पानी को बारीकी से निरीक्षण करता है और भविष्यवाणी करता है कि आगे क्या होगा, बारिश कैसी होगी, बारिश होगी या नहीं होगी। जिस दिशा में घड़ा का पानी बहता है या रिसता है, उस दिशा से पानी होने की बात कही जाती है। अगर घड़े का पानी आधे से ज़्यादा बचा हुआ हो तो यह माना जाता है कि अच्छी बारिश होगी, और अगर घड़े का पानी आधे से कम हो तो यह माना जाता है कि इस वर्ष पानी बहुत कम पड़ेंगे और अकाल होने की संभावना है। पूजा हो जाने के बाद सफ़ेद चावल के साथ मुर्गी के मांस को नया घड़ा के पानी से खिचड़ी पकाकर खाते हैं। खिचड़ी खाने के बाद सभी गाजे बाजे के साथ घर लौटते हैं। पहान को कंधे पर बैठा कर लाते हैं। उधर नैगनी यानी कि पहान की पत्नी आंगन में पहान के पैरों को धोती है, उसके बाद ही घर में प्रवेश कर, कराती है। उसी दिन नैगनी गांव के महिलाओं बच्चों को खाना बनाकर खिलाती है। यही वजह है कि पहान को नायक खल यानी कि पहनाई खेत दिया जाता है। दूसरे दिन सुबह पहान सूर्य के रूप में और नागिनी धरती के रूप में नहा धोकर नया चटाई में शादी करने बैठते हैं। यहाँ शादी की पूरी रस्म पूरी की जाती है, जैसी कि नई शादी करने वाले जोड़ी को शादी करते समय किया जाता है। इसे ही ख़ेख़ेल बेंजा कहते हैं। इस समय ढोल, मांदर और नगाड़ा बजता है। वहाँ बैठे लोग इस प्रकार से गीत गाते हैं।
चानुम चानुम नैगायो बेलर लेखा बेंजरा लगदय, ख़द्दी पैरी नैगायो बेलर लेखा बेंजरा लगदय। ख़ेख़ेल बेंजा यानी कि धरती विवाह के बाद पहान सूप में सरई फूल लेकर घर घर में फूलखोसी करने पूरे गांव में चल जाता है। उनके साथ गांव के लोग भी नाचते गाते हुए जाते हैं। बहुत दिलचस्प सुंदर नज़ारा होता है। सभी घरों में पहान को चटाई में बैठाकर उनके पैरों को धोया जाता है। धोए हुए पानी को घर के छत में फेंक देते हैं। इसके बाद पहान उस घर के दरवाजे पर फूल खोसी करता है और घर के लोगों को भी सरई फूल से श्रृंगार करता है। इस दौरान गांव के लोग बहुत हर्षोल्लास के साथ नाचते और गाते हैं। सरहुल त्योहार संपन्न हो जाने के बाद खेतों में खाद डालना, बीज डालना और खेती के अन्य कार्य शुरू कर देते हैं। सरहुल त्योहार संपन्न हो जाने के बाद खेतों में खाद डालना, बीज डालना और खेती के अन्य कार्य शुरू कर देते हैं। प्रकृति में उपलब्ध फल फूल, कंदमूल, साग भाजी और अनाज को खाना शुरू करते हैं। शादी विवाह का आयोजन भी होने लगता है। सरहुल के अवसर पर रांची में बहुत विशाल शोभा यात्रा निकाली जाती है। ऐसा कहा जाता है कि यह देश का पांचवा सबसे बड़ा धार्मिक जुलूस होता है। पहले स्थान पर पुरी का रथ यात्रा माना जाता है कि इस शोभा यात्रा की शुरुआत बाबा कार्तिक उराँव ने सन 1967 में किए थे। तब से यह जुलूस फीका कभी नहीं पड़ा, बल्कि दिनों दिन पॉपुलर होता चला गया। सरहुल जुलूस में मैं भी कई बार शामिल हुआ हूं। दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसे लगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एक छोटी सी गुजारिश है आपसे, इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए अलविदा। ओ लग्गी।